रुख करते हैं यहाँ से। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए राजधानी दिल्ली में मास्क पहनना कंपलसरी कर दिया गया है। दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने और क्या कुछ कहा है, मेरे सहयोगी दानिश आनंद जुड़ गए हैं मेरे साथ। दानिश, काफी यू टर्न वापस लिया है शायद DDMA ने, एक बार फिर केसेस बढ़ रहे हैं, मास्क पहनना कंपलसरी कर दिया है, क्या क्या और बड़े फैसले हुए हैं आज की मीटिंग में?
देखिए, दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की बहुत ही बड़ी मीटिंग हुई थी। उस मीटिंग में ये डिसीजन लिया गया है कि दिल्ली में एक बारी वापस मास्क मैंडेट वापस ला दिया जाएगा और इस बार जो जुर्माना लगाया जाएगा मास्क ना लगाने पर वो पाँच सौ रुपये तक का जुर्माना लगाया जाएगा। इसके पहले दिल्ली गवर्नमेंट दो हज़ार का फाइन इम्पोज करती थी, लेकिन इस बार वो पाँच सौ रुपये का फाइन इम्पोज करेगी। लेकिन सबसे बड़ा डिसीजन स्कूल्स को लेकर एंटिसिपेट किया जा रहा था कि दिल्ली सरकार को इस पर बड़ा कदम उठा सकती है स्कूल्स को लेकर। लेकिन जहाँ तक स्कूल्स की बात आती है तो स्कूल्स अभी फिलहाल बंद नहीं करे जाएंगे, अभी ये डिसीजन लिया गया है। लेकिन अब स्कूल के लिए डिटेल्ड एसओपी और गाइडलाइंस जल्द सरकार बनाएगी और इसके लिए एक प्रॉपर कमेटी बनाई जाएगी एक्सपर्ट्स की, जो वो रिकमेंड करेंगे कि किस तरह के एसओपी और गाइडलाइंस स्कूल्स को फॉलो करने हैं। तो सूत्रों के मुताबिक हमको जो खबर मिली है वो यही है कि दिल्ली में मास्क मैंडेट वापस आ गया है और स्कूल्स को फिलहाल बंद करने का डिसीजन नहीं लिया गया है। उसको लेकर डिटेल्ड एसओपी जल्द जारी करी जाएगी। और ये जो डेवलपमेंट हुई है उस समय में हम देख रहे हैं जब दिल्ली में वापस दिन बर दिन हम केसेस बढ़ते हुए देख रहे हैं। और अगर हम पिछले चौबीस घंटे की बात करें, कल के आंकड़ों की बात करें, तो कल भी छह सौ के ऊपर फ्रेश केसेस रिपोर्ट करे गए थे। और एक और सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताना चाहूँगा, दिल्ली सरकार ने ये डिसीजन पहले से ही ले लिया है कि जितने भी सैंपल्स दिल्ली में टेस्ट करे जाएंगे, पॉजिटिव कोविड सैंपल्स जो होंगे उनकी जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जाएगी ताकि ये पता लगाया जा सके कि जो, जो फास्ट स्प्रेड हमको कोविड का देख, देख, देखा जा रहा है दिल्ली में वो किस पर्टिकुलर वेरिएंट की वजह से है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिल्ली में मास्क मैंडेट वापस आ गई है और स्कूल्स को बंद करने पर कोई मेजर डिसीजन नहीं लिया गया है।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया दानिश, आप भी अपना ख्याल रखिए। दिल्ली में एक बार फिर से कोरोना का कहर बढ़ता हुआ दिख रहा है और DDMA Delhi disaster management authority जो है उसने ये फैसला लिया है कि दिल्ली में फिर से मास्क कंपलसरी हो गया है, पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगेगा अगर आप पब्लिक स्पेसेस में जाते हैं। जैसा दानिश बता रहे हैं कि स्कूल्स को लेकर यहाँ पर अभी फैसला नहीं हुआ है, एक्सपर्ट कमेटी से चर्चा होगी, उसके बाद फैसला लिया जाएगा। तो लगातार हम आपको अपडेट इस खबर पर और भी देते रहेंगे, लेकिन।